Dear student, welcome to the Universal. आज हम लोग डिस्कस करेंगे प्रश्नावली 3.5 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फोर्थ और फिफ्थ नंबर। ये फोर्थ और फिफ्थ, इससे पहले मैंने फर्स्ट सेकंड थर्ड वो एक्सप्लेन कर दिया था, लेकिन ये फोर्थ और फिफ्थ बच रहा था। ठीक है, तो देखते हैं क्या है क्वेश्चन। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखेंगे। एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी, ठीक है, दिया हुआ है, हंड्रेड किलोमीटर की दूरी पर है। एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय चलना प्रारंभ करती है। ठीक है, क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर आपको एक्सप्लेन करेंगे। यदि ये कारें भिन्न भिन्न चालों से एक ही दिशा में चलती है तो वे पाँच घंटे पश्चात, मतलब पाँच घंटे बाद मिलती है। यदि वे विपरीत दिशा में चलती है तो एक घंटे के पश्चात मिलती है। दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए। पहले मैं आपको समझा दे रहा हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक है, जैसे कह रहा है फोर्थ का पहले लिख लेते हैं, फोर्थ का फोर्थ। ठीक है, ये दो पॉइंट है। ठीक है, इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं। ये हंड्रेड किलोमीटर डिस्टेंस है इसमें। ठीक है, इसके बीच का डिस्टेंस हंड्रेड किलोमीटर। कहता दो कार है, एक ए से चलना प्रारंभ करती है, एक बी से चलना प्रारंभ करती है। कहता अगर दोनों एक डायरेक्शन में चले, दोनों एक डायरेक्शन में मतलब इधर चले तो ये पाँच घंटे पश्चात मिलती है। और वही बोलता अगर अपोजिट डायरेक्शन में चले, इधर से इधर, ये पाँच आवर लेती है, ये वन आवर लेती है। ठीक है, अगर दोनों दो, एक दूसरे के उल्टा डायरेक्शन में चले तो अगर इधर से ये जा रहा, उधर से वो आ रहा तो एक घंटे लगेगा। अगर इधर से ये जा रहा और इधर उसी सेम डायरेक्शन में दूसरा भी जा रहा तो पाँच घंटे लगते हैं। सपोज ये कंडीशन मान लो आप, जैसे ये चोर भाग रहा है, ये पुलिस है, चोर भागा भागा बी तक पहुंचा, ठीक है, एक सौ किलोमीटर दूरी तय कर लिया, तो पुलिस स्टार्ट करता है यहाँ से चलना या भागना, ठीक है, और ये पाँच घंटे में पकड़ लेता है। तो इसका मतलब ए वाला का जो चाल होगा, या मतलब पुलिस का यहाँ मान लेते हैं, इसका चाल ज़्यादा होगा बी से, तब तो ये पकड़ लेगा। अगर बी का चाल, चोर का चाल ज़्यादा रहेगा ए से, पुलिस वाले से, तो वो कभी नहीं पकड़ पाएगा। तो इसका ए का जो चाल मानेंगे हम लोग, ज़्यादा बड़ा वाला मानेंगे। ठीक है, वो देखते हैं आगे। माना कार प्रथम कार मान लेते हैं यहाँ से, कार जो ए से चलती है का चाल x kilometre per hour है, ठीक है, एवं दूसरे कार जो बी से चलना प्रारंभ करती है उसका चाल है y kilometre per hour, ठीक है। यहाँ से x बड़ा होगा y से, ठीक है, तो x minus Y करेंगे ना कि y minus x करेंगे। प्रश्नानुसार कहता है अगर दोनों सेम डायरेक्शन में चलेगा, देखिए सेम डायरेक्शन में चलता है तो x minus Y करते हैं, क्यों, अब मैं आपको समझा रहा हूँ। जैसे ये पुलिस भागा 40 किलोमीटर और ये चोर भाग रहा है 20 किलोमीटर के हिसाब से, तो अगर इसके जो रिलेटिव स्पीड देखेंगे कि वो जो भागेगा उसका डिस्टेंस कितना कितना घटता रहेगा, मतलब कि 20 किलोमीटर पर आवर होगा, ठीक है, 20 किलोमीटर पर आवर इसका रिलेटिव डिस्टेंस हो जाएगा जब एक ही डायरेक्शन में भागेगा तो। अगर अपोजिट में आएगा तो दोनों का स्पीड जुड़ जाता है। तो ये, और आप क्या देखते हैं, चाल बराबर दूरी बटे समय, ये फॉर्मूला है। अब देखिए ये आपका चाल हो गया, अगर चाल को समय से गुना करेंगे, समय कितना घंटा लगता है, 5 घंटा, तो यहाँ पे आपको क्या आता है, दूरी, दूरी दिया हुआ कितना, 100 किलोमीटर। यहाँ से इसको इम्प्लाइज that इधर से x minus Y पाँच से ये कैंसिल हो जाएगा तो बीस पंचे सौ, इक्वेशन वन, ठीक है। एवं x plus Y करेंगे क्योंकि एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में चलती है, तो दोनों अगर ऐसे चलेगी तो दोनों का स्पीड, जैसे ये 40 किलोमीटर पर घंटा से आ रही है, ये 20 किलोमीटर पर घंटा से आ रही है, इसका मतलब कि फास्ट में मिल जाएगा दोनों, मतलब 60 किलोमीटर पर घंटा के हिसाब से ये हो जाएगा हमारा। तो x plus Y कितने घंटे में, एक घंटे में कितना, 100 किलो। तो यहाँ से x plus y is equal to hundred. इसमें समझने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, सिंपल है।
अब क्या करेंगे, विलोपन विधि करते हैं। समीकरण वन प्लस करेंगे समीकरण टू, क्यों ये x और y अपोजिट में था तो प्लस कर दिए, मतलब y y अपोजिट में था, यहाँ माइनस में है या प्लस में है। X minus y is equal to hundred, x plus y is equal to hundred, ये कैंसिल आउट हो गया, टू एक्स, अच्छा यहाँ से बीस है ना, ये बीस है, ठीक है, एक सौ बीस, यहाँ से x is equal to sixty, x is equal to sixty समीकरण वन में रखने पर कितना हो जाएगा हमारा, sixty minus y is equal to twenty, यहाँ से minus y twenty minus sixty, minus y is equal to minus forty, y is equal to forty. अतः प्रथम कार की चाल x kilometre per hour is equal to sixty kilometre per hour एवं दूसरे कार की चाल is equal to y kilometre hour is equal to forty kilometre per hour. ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अब इसका फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन को समझना है, उसके बाद आपको बनने में मतलब सहूलियत होगा, आराम आराम से बनेगा। क्वेश्चन जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आप रटना चाहेंगे, एक बार रट लेंगे फिर भूल जाएंगे। ऐसा नहीं, रटना नहीं है क्वेश्चन को, उसके आंसर को रटना नहीं है, दिमाग लगाना है क्या बोल रहा है क्वेश्चन को। हमेशा अगर आप अभी से दिमाग लगाना स्टार्ट करते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा आगे चल के, ठीक है, आप क्वेश्चन को पकड़ पाएंगे। कहता है एक आयत का क्षेत्रफल, इतना पढ़ना है, नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है यदि उसकी लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाती है और चौड़ाई तीन इकाई बढ़ा दी जाती है, तब के बारे में बोलता है उसका क्षेत्रफल जो है नौ वर्ग इकाई कम हो जाएगी, ठीक है। यदि हम लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दें तो क्षेत्रफल सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। आयत की विमाई मतलब कि लंबाई चौड़ाई ज्ञात करना है। अब देखिए ये हमारा फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है। माना आयत की लंबाई किसमें थी हो, वर्ग इकाई, कुछ भी मान लेंगे x इकाई, क्योंकि यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया होगा मीटर में है या सेंटीमीटर में, कुछ नहीं, तो x इकाई एवं आयत की चौड़ाई इक्वल टू वाई इकाई, ठीक है। तो आयत का क्षेत्रफल कितना होगा पता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, एक्स वाई इकाई इकाई जो मल्टीप्लिकेशन होगा वर्ग इकाई, ठीक है। प्रश्नानुसार कहता है कि लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाती है। पहले लंबाई लिखेंगे कितना है, एक्स, पाँच इकाई कम कर दी जाती है मतलब माइनस फाइव, और चौड़ाई क्या है, वाई है, इसको कितना कर दिया जाता है, तीन इकाई, तीन इकाई बढ़ा दिया जाता है। इसका क्षेत्रफल कितना हो जाता है, नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है। तो पहले क्षेत्रफल कितना था, एक्स वाई, नौ कम हो जाएगा तो ये, ये आपका इक्वेशन बनेगा, ठीक है। अब यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करेंगे, x into y x y plus three x, फिर minus five y minus fifteen, यहाँ से एक्स वाई माइनस नाइन, ये एक्स वाई ये एक्स वाई कैंसिल हो जाएगा हमारा, three x minus five y is equal to पंद्रह प्लस में जाएगा उधर सिक्स, इक्वेशन वन। एवं अब कहता है लंबाई तीन इकाई और चौड़ाई दो इकाई बढ़ा दी जाती है। लंबाई तीन इकाई बढ़ाएगा तो x प्लस थ्री और चौड़ाई दो इकाई बढ़ा दी जाती है, तो क्षेत्रफल कितना हो जाता है, सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। इतना ये इक्वेशन। यहाँ से सिंप्लीफाई किया, x y plus two x plus three y plus six is equal to x y plus सड़सठ, x y x y cancel, Two x plus three y is equal to ये सिक्स उधर जाएगा, माइनस में हो जाएगा सिक्सटी वन, ठीक है, इक्वेशन टू। अब क्या करेंगे, विलोपन विधि से इसको सॉल्व करेंगे। क्या है, ये माइनस में है, ये प्लस में है, लेकिन ये वाई वाला टर्म देखते हैं, ये plus y five minus five है, ये प्लस थ्री है, तो मतलब अगर इसमें तीन से मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, इसमें पाँच से मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो वाई वाला कैंसिल हो जाएगा। अगर x को हटाना चाहेंगे तो x तीन है, यहाँ दो है, तो इसमें दो से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसमें तीन से मल्टीप्लिकेशन करेंगे, ठीक है। तो x वाले टर्म को ही हटाते हैं। देखिए समीकरण वन इंटू टू माइनस करेंगे समीकरण टू इंटू थ्री, यहाँ से six x minus ten y minus twelve, six x plus nine y plus तीन एकम तीन छत्री अठारह। समझ में आ रहा होगा किस तरह से मल्टीप्लिकेशन किए हैं। अगर नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, तो मैं आपको नेक्स्ट टाइम से पूरा एक एक करके ठीक से बताऊंगा, ठीक है। यहाँ माइनस करते हैं, ये कैंसिल आउट हो गया, ये माइनस ये माइनस, यहाँ से नाइनटीन वाई माइनस में, और ये उल्टा घटाइए वन सेवन वन माइनस में, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया उन्नीस नौ से, तो y is equal to nine, ठीक है। y is equal to nine समीकरण किसी में रख दीजिए, वन में रखने पर क्या आ जाएगा हमारा, three into x minus five into nine is equal to six, यहाँ से थ्री एक्स माइनस पैंतालीस six, three x six plus forty five, three x is equal to fifty one, तीन से सत्रह मरतबा में सत्रह तीन इक्यावन, एक्स इक्वल टू सत्रह। अतः अतः आयत की लंबाई इज इक्वल टू एक्स इकाई इज इक्वल टू सेवनटीन इकाई एवं आयत की चौड़ाई इज इक्वल टू वाई इकाई इज इक्वल टू नाइन इकाई। ये आपका आंसर हो गया। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सभी को कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। आप लोग ऐसा होता है कि देख लेते हैं, दोस्तों को शेयर नहीं करते हैं, दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी अच्छे से पढ़ सकें और एक ग्रुप बना के डिस्कशन करके पढ़िए आप लोग, ताकि आप लोगों के दिमाग में ज़्यादा आएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका और ज़्यादा डेवलपमेंट हो तो ग्रुप में पढ़िए। ग्रुप में पढ़ने से क्या होता है कि आप उससे कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, वो कुछ आपको बताता है। इससे क्या होता है कि सबका अलग-अलग थॉट, मतलब कि अप्रोच समझ में आता है कि किस तरह से वो क्वेश्चन को समझता है। ठीक है, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल होगा। तो तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मैथ पढ़ते रहिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you very much.